हेलो बच्चों, मैं हरेंद्र कुशवाहा, आपका Top Education चैनल में स्वागत है। आज हम लोग adlestrop poem पढ़ेंगे। एडलस्ट्रॉप यह इंग्लैंड के ग्लूसेस्टरशायर शहर के एक छोटे से गांव का एक छोटा प्लेटफॉर्म का नाम है। और इस poem में चार स्टेंजा हैं। प्रथम के दो स्टेंजा में कवि ट्रेन की बात करता है और बाकी के दो स्टेंजा में प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन करता है। और बच्चों, यह poem एडवर्ड थॉमस द्वारा लिखी गई है, जिनका जन्म 3 मार्च 1878 को लंदन में हुआ था। इन्होंने 1912 में कविताएं लिखनी शुरू की और बहुत से कविताएं लिखी, लेकिन इनकी अधिकतर कविताएं 9 अप्रैल 1917 में इनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई। तो बच्चों, इस poem का फर्स्ट स्टेंजा है, yes I remember Adlestrop the name. Remember means याद है। आई ये शब्द का प्रयोग कवि यहाँ स्वयं के लिए किया है, यानी कवि कहता है कि हाँ, मुझे एडलस्ट्रॉप नाम याद है। Because one afternoon of heat the express train drew up there unwontedly. Unwontedly means बच्चों असामान्य ढंग से, लेकिन यहाँ इसका अर्थ होगा बिना ठहराव के। ड्रू अप मतलब रुक गई, यानी कवि कहता है कि उसे एडलस्ट्रॉप स्टेशन का नाम याद है क्योंकि गर्मी के समय में दोपहर में कवि जिस ट्रेन से यात्रा कर रहा था उसकी एक्सप्रेस ट्रेन बिना ठहराव के रुक गई थी। It was late June, और वह जून महीना का अंतिम समय था। यानी बच्चों, इस poem के फर्स्ट स्टेंजा में कवि अपनी ट्रेन यात्रा को याद करते हुए कहता है कि उसे एडलस्ट्रॉप स्टेशन का नाम याद है क्योंकि जून महीना के अंत में भीषण गर्मी के समय दोपहर में कवि जिस ट्रेन से यात्रा कर रहा था वह ट्रेन बिना ठहराव के यानी बिना स्टॉपेज के एडलस्ट्रॉप स्टेशन पर रुक गई थी। इसके बाद सेकेंड स्टेंजा है हम लोग का, the steam hissed. Hissed means बच्चों सीसी की आवाज़, और स्टीम मीन्स वाष्प इंजन, यानी ट्रेन रुकने के बाद वाष्प इंजन से सी सी की आवाज़ आती है। Someone cleared his throat. Cleared his throat means बच्चों होता है गला साफ करना, लेकिन यहाँ इसका अर्थ होगा किसी ने चिल्लाया, यानी someone cleared his throat यानी किसी ने चिल्लाया कि ट्रेन यहाँ क्यों रुकी है, क्योंकि ट्रेन बिना स्टॉपेज के रुकी थी।
No one left and no one came on the bare platform. Bare platform means बच्चों खाली प्लेटफॉर्म, और यहाँ केम मतलब चढ़ना और लेफ्ट मीन्स उतरना। यानी कवि कहता है न कोई ट्रेन से उतरा और न कोई ट्रेन में चढ़ा और प्लेटफॉर्म भी खाली था। What I saw was Adlestrop only the name. यानी कवि ने जो देखा वह एडलस्ट्रॉप नाम लिखा हुआ था, यानी प्लेटफॉर्म पर केवल एडलस्ट्रॉप नाम लिखा हुआ था। यानी इस poem के सेकेंड स्टेंजा में कवि कहता है कि ट्रेन रुकने के बाद ट्रेन के वाष्प इंजन से सीसी की आवाज़ आती है और कोई चिल्ला कर कहता है ट्रेन क्यों रुकी है, क्योंकि ट्रेन बिना स्टॉपेज के रुकी थी, न कोई ट्रेन से उतरा और न कोई ट्रेन में चढ़ा। कवि ने जब ट्रेन से बाहर देखा तो प्लेटफॉर्म भी खाली था। उसे एक साइन बोर्ड पर एडलस्ट्रॉप लिखा हुआ दिखाई पड़ा, जिससे कवि को पता चला कि ट्रेन एडलस्ट्रॉप प्लेटफॉर्म पर खड़ी है। इसके बाद थर्ड स्टेंजा है, and willows willow herb and grass and meadow sweet and haycocks dry. Haycocks dry means बच्चों सूखे घास का ढेर, मेडो स्वीट मतलब आकर्षक घास का मैदान, स्वीट मतलब आकर्षक और मेडो मीन्स घास का मैदान, हर्ब मीन्स जड़ी बूटी और विलोज मीन्स सरपत के पेड़। यानी कवि की ट्रेन जहां रुकी थी उनके अगल बगल सरपत के पेड़, सरपतीय जड़ी बूटियां, घास, घास के आकर्षक मैदान और पुआल के ढेर थे। No whit less still and lonely fair than the high cloudlets in the sky. Cloudlets means बादल, फेयर मीन्स साफ या स्वच्छ, लोनली मीन्स अकेला, स्टिल मीन्स स्थिर और लेस मीन्स कम। नो व्हिट लेस यानी थोड़ा भी कम नहीं। यानी बच्चों कवि कहता है कि उसके अगल बगल जो सरपत के पेड़ थे, सरपतीय जड़ी बूटियां, घास, घास के आकर्षक मैदान और सूखे घास का ढेर, वह आकाश में ऊंचे बादलों से थोड़ा भी कम स्थिर, अकेला और स्वच्छ नहीं दिख रहे थे। यानी इस poem के थर्ड स्टेंजा में कवि प्राकृतिक सुंदरता का वर्णन करते हुए कहता है कि ट्रेन जहां खड़ी थी यानी एडलस्ट्रॉप स्टेशन के चारों तरफ सरपत के पेड़, सरपतीय जड़ी बूटियां, घास और घास के आकर्षक मैदान, पुआल के ढेर जो दिखाई दे रहे थे, वे आकाश में ऊंचे बादलों से थोड़ा भी कम स्थिर, अकेला और स्वच्छ नहीं दिख रहे थे। इसके बाद फोर्थ स्टेंजा है, And for that minute a blackbird sang close by and around him. Around him means बच्चों कवि के चारों तरफ, क्लोज बाय मतलब कवि के नज़दीक, ब्लैक बर्ड मीन्स काले रंग की पक्षी, and for that minutes means ठीक उसी क्षण, यानी जिस समय कवि की ट्रेन रुकी थी ठीक उसी क्षण एक काले रंग की पक्षी ने गाना शुरू किया कवि के नज़दीक और चारों तरफ। मिस्टियर मीन्स शीघ्रतापूर्वक, mightier farther and farther all the birds of Oxfordshire and Gloucestershire. Gloucestershire और ऑक्सफोर्डशायर बच्चों ये इंग्लैंड के दो शहर का नाम है। यानी जैसे ही काले रंग की चिड़िया ने गाना शुरू किया वैसे ही अन्य पक्षियों ने भी दूर दूर तक अपने मधुर ध्वनि को फैला दिया। चौथे स्टेंजा में बच्चों कवि कहता है कि ठीक उसी क्षण जिस समय ट्रेन रुकी थी, कवि के समीप एंड अराउंड हिम यानी उसके चारों ओर एक काले रंग की पक्षी ने जैसे ही मधुर ध्वनि में गाना शुरू किया वैसे ही अन्य पक्षियों ने भी शीघ्रतापूर्वक गाना शुरू कर दिया और इन पक्षियों की मधुर ध्वनि एक्सप्रेस ट्रेन की गति से तेज दूर दूर तक इंग्लैंड के शहर ऑक्सफोर्डशायर ग्लूसेस्टरशायर तक पहुंचा दी। यानी इस स्टेंजा में कवि पक्षियों की मधुर ध्वनि की गति एक्सप्रेस ट्रेन की गति से तुलना करते हुए कहता है कि पक्षियों की मधुर ध्वनि की गति ट्रेन के गति से तेज थी। तो बच्चों ये था हम लोगों का adlestrop poem. यदि समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं आप तक आसानी से पहुंच सके। यदि कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं ताकि मैं अगली वीडियो में आप लोगों को और अच्छी तरह समझा सकूं। तो बच्चों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।